प्रेंसाथियों ये पार्ट फॉर है इस वीडियो को बना रहे थे तो बीच में अपडेट आ गया था इस वज़े से जो है तीसरा पार्ट बहुत छोटा ही था चलिए स्टार्ट करते हैं इस पार्ट में हम लोग विधान परिशत के बारे में देखने वाले हैं किसके बारे म विधान परिशत के बारे में राज्य विधान मंडल का दूसरा और उच्च सदन विधान परिशत राज्य सभा के समान ही यह भी एक अस्थाई सदन है क्या कह रहा है कि यह भी जो है क्या है आपका अस्थाई सदन है किसकी तरह है आपका राज्य सभा जैसे अस्थाई होता है उस तरह से यभी अस्थाई होता है ठीक है इसका और नाम क्या है उच्छ सदन चलिए अतराजिपाल इसका विख्टन नहीं कर सकता है अनुछेद 179 के तहद संसद को किसी राज में विधान परिशत को अस्थापित करने या समाप्त करने का अधिकार दिया गया है तो आपको बता दे हर राज्य में जो है विधान परिशत नहीं है क्या हर राज्य में जो है आपका विधान परिशत नहीं है छीच injection किया जाना है तोटिट की जाना product ये बहुत प्रश्ण पूचा जाता है अगर किसी राज में विधान परिश्द का उत्साधन किया गयSo Kاشी एगा, ये को तो lifting आनुच्षेद के आनुच्छे ना ना हता है आपका अनुछे देख सो उनहत्तर के अंतरगर्द इसके लिए उस राजिकी विधान सभादवारा इस आसय का संकल्प अपनी कुल संक्या के बहुमत तथा उपस्तित और मदान करने वाले संक्यों के दो तिहाई बहुमत से जैसे माली जी संक्या आपका कितना होता है विधान सभादवा का जैसे यूपी का क्या है चार सो तीन है तो इसका तो बहुमत होना चाहिए लेकिन उपस्तित और मतदान करने वाले संक्यों के दो तिहाई बहुमत माली जी उपस्तित तीन सो ही है तब दो तियाई कितना हो जाएगा दो सो हो जाएगा इस परकार विधान परिशत एक ऐसा सदन है जीसे समाप्त तो किया जा सकता है परन्तु विगटित नहीं किया जा सकता है क्या विगटित नहीं किया जा सकता है विधान परिशत का गठन तो आपने देख लिया 179 जो है किस से संबंदित था कि अगर किसी राज में आपका विधान परिशत का क्या करना है बनाना है या खतम करना है तो कौन कर सकता है संसत कर सकता है लेकिन उस राज की विधान सभा में ऐसा प्रस्ताव लाना होगा जो उस राज की विधान सभा का बहुमत तथा मतदान करने वाले और उपस्थित लोगों का दो तिहाई बहुमत ते क्या होना चाहिए आपका पारीत होना चाहिए चलिए अब अनुछेद 171 विधान परिशतों की रचना या गठन के बारे में है इसमें कहा गया है कि किसी राज में विधान परिशत के सदस्यों की कुल संख्या उस राज के विधान सभा सदस्यों की कुल संख्या के एक तिहाई से अधिक नहीं होगी जैसे मानली जे आपका यूपी वे कितना 403 तो क्या कहा गया है कि इसका एक तिहाई से अधिक नहीं होगा विधान परिशत का जो संख्या होगा विधान सभा के संख्या का एक तिहाई से अधिक नहीं होगा किन्तु किसी विधान परिशत के सदस्यों कि कुल संख्या किसी भी दसा में 40 से कम नहीं होगी ये भी कहा गया है उत्तर प्रदेश की विधान परिशद में सरवाधिक कितने सदस्य हैं सो सदस्य हैं दिती अस्थानाप का महरास्थ है यहां पे 88 है अब इनके सदस्यों का निरवाचन कैसे होता है यहां से प्रशनाप का जब पूछा जाता है बहुत लोग नहीं कर पाते हैं, तो ध्यान से देखिएगा, क्योंकि इनके निर्वाचन की प्रिकिरिया बहुत ही जटिल है, अनुछेद 171 के अनुसार विधान परिसत के सदस्यों का चुनाओं, और प्रत्यच रूप से अनुपातिक प्रतिनिधित पद्धत के अनुसार ए जुप्त नहीं होता है, ओपन रूप से होता है, फुल चार प्रकार के निर्वाचक निर्वाचन मंडल एक निश्चित अनुपात में विधान परिसत के सदस्यों का चुनाओं करते हैं, तथा से सदस्य से राजपाल द्वारा मनोनित किये जाते हैं, तो एक बटे 6 सदस्य सबसे पहले देखिए विधान सभा का निर्वाचन मंडल, विधान सभा के जो सदस्य हैं, यानि जो विधान परिसत के एक तिहाई सदस्यों का निर्वाचन, विधान सभा के सदस्यों के निर्वाचक मंडल द्वारा किया जाता है, यानि जो विधान परिसत के एक तिहाई सदस्टे हैं कितने हैं विधान परिषद के एक तिहाई सदस्टे हैं वो किसके द्वारा आपका विधान सभा के सदस्टे के निर्वाचक मंदल द्वारा फिर आप का जाईए अस्थानिय संस्थाओं का निर्वाचक मंडल विधान परिशत के लगभग एक तिहाई सदस्य, किसके किस्ते नगरपालिका, जिला पंचायत तथा अन्य अस्थानिय स्वायत अस्थाजन के संस्थाओं के सदस्यों से निर्मित निर्वाचक मंडल द्वारा चुने जाते हैं तो अगर आप से प्रश्न यहां पूछेगा क्या पूछेगा अस्थानिय संस्थाओं के निर्वाचक मंडल द्वारा विधान परिशद के कितने सदस्य चुने जाते हैं तो एक बटे तीन यहां से भी चुने जाते अब आजाईए आपका सिच्छकों का निर्वाचक मंडल तो विधान परिशद के लगबग बारहवा एक बटे बारहवा भाग उन सिच्छकों द्वारा चुने जाते हैं जो राज्य के भीतर माध्यमिक विद्यालियों या इससे उच्छ सिच्छड संस्थानों में कम से कम त असनातक का निर्वाचक मंडल विधान परिशद के सदस्यों का लगबग बारहवा भाग ऐसे ब्यक्तियों द्वारा चुना जाएगा जो कम से कम तीन वर्स पुरु किसी विद्याले से असनातक कर चुके हों अथ्वा संसत द्वारा निर्वेत किसी विदी के द्वारा अस सबसे पहले आपने देखा क्या एक बटे तीन आपने देखा किसके दोरा विधान सभा के सदस्यों दोरा एक बटे तीन आपने देखा किसके दोरा जो स्वायत संस्थाएं थे एक बटे तीन देखा आपने टीचर के स्वारी एक बटे आपने बारे देखा टीचर का जो निर्वाचक मंदल था अध्यापकों का एक बटे बारे आपने दे ते पूरा का जोडेंगे 1 बटे 3, 1 बटे 3, 1 बटे 12, 1 बटे 12 और 1 बटे 6 ते पूरा का वैलू क्या जाएगी एक आजायेगी क्या इस तरह से किया जाता है हुआ यह जो व्याताब है कि संसत दोरण अगस्त दो 023 को जन प्रतिनीधित्त और अधिनियम क्या कहा रहा है अगस्त 2023 को जन प्रतिनिधित अदिनियम 2003 पारित किया गया है जिसमें राज्यों की विधान परिषदों के चुनाओ के लिए खुली मतदान प्रडाली लागू तो आप इस बात का ध्यान रखिएगा यहाँ पर क्या होता है खुला मतदान प्रडाली होता है अता अब राज्य सभा और विधान परिषद दो ऐसी संस्थाएं हैं जिनके चुनाओ गुप्त मतदान के अधार पर नहीं वरन खुले मतदान के अधार पर होते हैं किसका किसका विधान परिषद का और राज्य सभा का जो चुनाओ होता है वो खुले मतदान पे होता है इस प्रडाली के तहत मददाता अपना मतपत्र पार्टी के अधिकरित एजेंड को दिखा सकता है अब सदस्यों की अहरताएं देखते हैं समिधान के अनुछेद 173 के अनुसार किसी व्यक्ति को विधान परिशत का सदस्यों से निर्वाचित होने के लिए आवस्यक है वह भारत का नागरिक हो तीस वर्ष की आयव पूरी कर चुका हो ऐसी अन अहरताएं रखता हो जो की संसत द्वारा निर्मित किसी विधी द्वार विहित की गई हो अब इसका कारेकाल देखिए विधान परिशद एक अस्थाई सदन है कैसा सदन है अस्थाई सदन है यह कभी भंग नहीं होता बलकि इसके एक तिहाई सदस से हर दूसरे वर्ष की समाप्ति पर आवकास ग्रहण कर लेते हैं तो यहां से आपका प्रस्ण ब सदस्य हर दूसरे वर्ष की समाप्ति पर आवकास ग्रहण करते हैं और उनके अस्थान पर उतले ही सदस्य निर्वाचित कर लिये जाते हैं इस परकार प्रतेक सदस्य छै वर्ष तक विधान परिशद का सदस्य बना रहता है बीच में माली जीए कोई सदस्य का डेत हो गया या कुछ हो गया स्टीट खाली हो गया तो जो बचा हुआ समय है माली जीए किसी का दो साल बचा है तो दो साल के लिए ही रहेगा ऐसा नहीं है कि वो पूरा छे साल के लिए है वो सबसे रहेगा ना बीच में जो आएगा सभी के लिए रहेगा सदस्यों की अयोग्यता समिधान के अनुछेद 911 के अनुसार राज्य की विधान सभा या विधान परिशद का सदस्य चूने जाने के लिए निम्लिखित ब्यक्ति अयोग्य होगे कौन कोन अयोग्य होगा जो भारत सरकार या किसी राज्य सरकार के अधिन लाभ का पद्धारण करता है जो सच्छन नयायाले द्वारा विक्रित चित घोसित कर दिया गया हो या घोसित दिवालिया है जो भारत का नागरिक नहीं है जो संसत द्वारा बनाई गई विधी के अधिन अयोग गोसित कर दिया गया है और जो दल बदल के कारण अयोग है कोई व्यक्ति उप्रोक्त में से किसी अयोग्यता से ग्रस्त है या नहीं इस प्रस्ण का विनिष्चे कौन करेगा पहले भी बताया आपको राजपाल करेंगे किसके परामर्से से करेंगे निर्वाचन आयोग के परामर्से से करेंगे राज़पाल का इस संबंद में चुना गया निर्ड़े अंतिम होता है तथा उसे किसी भी नियायाले में चुनावती नहीं दी जा सकती है सदस्यों के अस्थानों का रिक्त होना यथा यदि कोई व्यक्ति विधान मंडल के दोनों सदनों का सदस्ये निर्वाचीत हो जाता है माली जीए वह विधान सभा का भी सदस्ये बन गया विधान परिशद का भी बन गया तो उसे एक सदन से त्याक पत्र देकर एक अस्थान रिक्त करना पड़ता है इसके अत्रिक्त वा किसी राज्य के विधान मंडल और संसत का भी एक साथ सदस्य नहीं रह सकता है मान दिजिए वो विधान सभा या विधान परिशत का सदस्य बन गया और उधर लोक सभा या राज्य सभा का भी सदस्य बन गया तो कोई न कोई एक पद रिक्त करना पड़ेगा, यदि कोई सदस्य कि अनुमती के बिना, यदि कोई सदस्य यहाँ पर सदस्य नहीं होगा, ठीक है, यदि कोई सदस्य यहाँ पर अध्याच्छ या ऐसा कुछ होगा, कि अनुमती के बिना साथ दिन से, साथ से अधिक दिन तक सदन की बैठकों में एक की नहीं होगा ठीक है इसको हटा दीजे बस एक की हटा दीजे यदि कोई सदस्य अनुमती के बिना साथ से अधिक दिन तक सदन की बैठकों में लगतार अनुपस्थित रहता है तो उसकी सदस्यता समाप्त हो जाती है और उसका अस्थान जिक्त हो जाता है तो आप से पूछ देगा कि अगर कोई व्यक्ति लगतार कितने दिन तक अनुपस्तित रहता है तो उसकी सदस्यता समाप्थ हो जाती है तो आपका एंसर क्या हो जाएगा? साथ दिन तक यदि किसी सदन की सदस्यता के बाद निर्धारित यगता नहीं रह जाती है क्या? यदि किसी सदन की सदस्यता के बाद निर्धारित यगता नहीं रह जाती है या कोई निर्धारित यगता पैदा हो जाती है तो वह सदन का सदस्य नहीं रह जाता है यदि कोई सदस्यता दल बदल करता है तो उसकी सदन से सदस्यता समाप्त हो जाएगी और उसका स्थान रिक्त हो जाएगा। विधान मंडल के दोनों सदनों में से परतेक सदस्य को अपना स्थान ग्रहण करने के पुर्व, राजपाल के सम्मुक्ष या राजपाल द्वारा नियुक्त ब्यक्ति के सम्मुक्ष, समिधान और देश की प्रभुता के प्रतिसरधा और निष्टा की सपद देने पड़ती है। जो आपके विधान सभा के सदस्य हो गए या विधान परिशत के सदस्य हो गए, किसके समझ सपद लेते हैं, राजपाल के समझ सपद लेते हैं। विधायकों को पेंसन देने की व्योस्था पहली बार कप की गई थी? 1977 में याद रखियेगा। प्रतेक वर्स, राजपी विधान मंडल के प्रतेक सदन के कम से कम दो अधिवेशन होते हैं। जो राजपा विधान मंडल होता है, यानि विधान सभा और विधान परिशत कितने? कम से कम दो अधिवेशन तो होंगे हैं। समिधान के अनुछेद 174 के अनुछार एक अधिवेशन की अंतिम बैठक और दूसरे अधिवेशन की पहली बैठक के मद्य अंतराल छे माह से अधिक नहीं होना चाहिए। सदनों की बैठके बुलाने और अस्थगित करने का कारे किसके द्वारा किया जाता है? राज़ेपाल द्वारा। होती है। यहां पर काने का क्या मतलब है? संबंदित सदन, यानि विधान सभा हो गया या विधान पर्शद हो गया। उसका जो कुर्रम होगा, क्या? गड़पूर्ती को क्या बोला जाता है? कुर्रम। या तो दस होगा, या कुल सदस्य संख्या का एक बड़े दस होगा, जो भी अधिक होगा। यदि इतने सदस्य उपस्थित नहीं हैं, तो सभापपती अधिवेशन को तब तक के लिए निलंबित कर देगा, जब तक कि गड़पूर्ती ना हो। सदन में नेड़े, उपस्थित और मद्दान में भाग लेने वाले सदस्यों के बहुमत द्वारा किया जाता है, परंतु दोनों पच्छों के मत समान होने पर अध्यच्या सभापती को अपना नेड़ायक मत देने का अधिकार होता है। सदस्यों के विशेसा धिकार विधान मंडल के सदस्यों को अधो लिखित विशेसा धिकार और उनमुक्तियां प्राप्त है। नियायाले में कोई कारवाही नहीं की जा सकती है। विधान मंडल के छेत्र में किसी भी सदस्यों को अध्यच्या सभापती की अनुमती के बिना बंदी नहीं बनाये जा सकता है। तो उसकी सूचना अध्यच या सभापती को तुरंत देना आवश्यक होता है। क्या कहा रहा है। विधान मंडल के छेत्र में किसी भी सदस्य को अध्यच या सभापती की अनुमती के मिना बंदी नहीं बनाए जा सकता है। माली जी उसके छेत्र के बाहर भी बंदी बना रहे हैं तो या तो अध्यच को या तो सभापती को क्या होगा सूचना देना आवस्त्यक है। राज्य विधन मंडल का कोई अधिकारी या सदस्ते जिसे सदन में कारे संचालन या व्यवस्त्ता बनाए रखने की सक्ति प्राप्त है वह इन सक्तियों के प्रियोक के संबंद में किसी नियायाले की अधिकारिता के अधिल नहीं होगा। राज्य विधन मंडल को समाने तया उन सभी विषियों पर कानून बनाने की सक्ति प्राप्त है जो राज्य सूची में और समवर्ती सूची में दी गई है। लेकिन राज्य और केंद्र के टकराव की स्थिती में यानि विरोधा भास की स्थिती में जो केंद्र द्वारा बनाया गया विधी होगा वह आपका मानने होगा। कुछ विधेयक राज्य विधान मंडल में प्रस्तावित किये जाने से पहले राष्टपती की अनुमती आवस्यक होती है। ऐसे विधेयक जिनका संबंद राज्य के भीतर या विभिन राज्यों के बीच ब्यपार वाडिज वह आने जाने की स्वतंतरता पर रोक लगाने से है। देना पड़ेगा। कुछ विधेयकों को राज्य विधान मंडल द्वारा स्विक्रिती हो जाने पर राष्टपती की स्विक्रिती प्राप्त होना आवस्यक है। कानून के विरोध में हो। यदि राज्य सभार राज्य सूची के किसी विषय के संबंद में दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पारित कर दे कि राश्त्री हित में संसद को इस विषय पर कानून बनाना चाहिए, तो संसद राज्य सूची के उस विषय पर भी धी बना सकती ह वैसे तो आपको संसद को बता दें राज्य सूची पर कानून बनाने का अधिकार नहीं है लेकिन अनुछे 249 के अंतरगत राज्य सभा ऐसा प्रस्ताव पारित कर दे दो तिहाई बहुवस्ते कि रास्ते हित को देखते हुए संसद द्वारा कानून बनाए जाना आवस्त्यक है तो क्या हो सकता है संसद कानून उस पे बनाएगा यदि अनुछे 356 के तहट राज्य में समयधानिक तंत्र के विफल होने के कारण राश्टपती सासवन लागू किया गया है तो संसद उस राज्य के संबंद में राज्य सूची के बिस्यों पर कानून का निर्माण कर सकता है अब अगर मान लिजिए अनुछे 356 के अंतरगत राज्य में समयधानिक तंत्र आपका क्या हो गया है विफल हो गया है तो भी क्या किया जा सकता है राश्टपती सासन लागू हुआ है तो संसद राज्य सोची के बिस्यों पर कानून बना सकता है संसद अंतरास्ती संधियों और समझोतों का पालन करने के लिए भी राज्य सोची के किसे बिस्यों पर कानून बना सकती है अब आज आते हैं हम लोग प्रसासन संबंदी सकती राज्य विधान मंडल को कारेपालिका पर नियंत्रण की सकती भी प्राप्त है इसको प्राप्त है विधान मंडल को जो है कारेपालिका पर जैसे आपने देखा था विधाईका का कारेपालिका पर नियंत्रण होता है राज्य मंत्री परिशद विधान सभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदाई होती है अता मंत्री परिशद तभी तक अपने पत्पर बनी रह सकती है जब तक उसे विधान सभा का विश्वास प्राप्त है यदि विधान सभा मंत्री परिशद के विरुद अविश्वास प्रस्ताव पारित कर दे तो उसे त्याक पत्र देना पड़ता है तो विधान सभा क्या हो गया विधाईका हो गया और जो मंत्री परिशद हो गया वो कारिपालिका हो गया तो इस वज़ा से विधाईका के अंतर जो है जो हमारा कारेपालिका है वो विधाईका के नियंतरण में रहता है क्या यानि जो मंत्री परिशद होते हैं विधान सभा के नियंतरण में होते हैं क्यों होते हैं क्योंकि अगर विधान सभा ने अविश्वास प्रस्ताव पारित कर दिया तो पूरा मंत्री परिश्रत क्या हो जाएगा आपका खतम हो जाएगा अब आ जाते हैं हम लोग वित्ती सक्ती देखते हैं विधान सभा को राज्य के वित्त पर पूर्ड नियंत्रन प्राप्त होता है क्या का रहे देखिए विधान सभा को राज्य के वित्त पर तो क्या हो जाएगा आपका विधान सभा धन विधेयक और वित्विधेयक को राजपाल की पुर्व अनमती से किसकी पुर्व अनमती से राजपाल पुर्व अनमती का मदलब पहले जो है राजपाल से अनमती लेने पड़ेगा केवल विधान सभा में ही प्रस्तूत किया जा स धन विदेयक के संबंद में अंतिम सक्ति विधान सभाको प्राप्त है। विधान मंदल के दोनों सदनों के समझ रखा जाता है। और विधान परिशद भी अपने सभापती या उपसभापती को 14 दिन पुर्व सूचना देकर प्रस्ताव करके उसे पद से हटा सकती है। अब आजाते हैं हम लोग साधारन विधेयक के बारे में प्रक्रिया देखते हैं। साधारन विधेकों को विधान सभा या विधान परिशद दोनों में से किसी भी सदन में प्रस्तुत किया जा सकता है। जो हमारे साधारन विधेयक होते हैं उसको विधान सभा में भी प्रस्तुत किया जा सकता है और विधान परिशद में भी प्रस्तुत किया जा सकता है। जब विधान सभा और विधान परिसद विधेयक को पारित कर देती हैं, तब उसे राजपाल के समझ अनुमती के लिए रखा जाता है। राजपाल की अनुमती प्राप्त हो जाने पर विधेयक कानून बन जाता है। यदि विधेयक को विधान सभा और स्विकार कर देती है तो वह वहीं समाप्त हो जाता है। राज्य विधान मंदल के दोनों सदनों में किसी साधारण विधेयक पर गरत्ती रोध की इस्थिती में सन्यूक्त बैठक का कोई प्रावधान नहीं है। जैसे आपने केंद्र में देखा था 108 सन्यूक्त आपका अधिवेशन लेकिन राज्यों में ऐसा कोई सन्यूक्त अधिवेशन का प्रावधान नहीं है। तो अगर किसी साधारण विधेयक पर क्या होता है गतिरोध होता है तो किसी विधेयक पर गतिरोध होने पर विधान परिशत को कुल 4 माह तक सिर्फ विलंब करने की सकती है। तो आपसे प्रस्ण पूछ देगा किसी विध्यक पर विधान परिसद को अधिक्तम कितना समय तक उसको रोकने की सकती है तो एक प्लस तीन माह कितना माह हो जाएगा आपका चार माह तक जो है विलंब करने की सकती है विध्यकों पर राजपाल की अनुमती जब कोई भी विध्यक विधान सबादवारा या विधान परिसद वाले राजियों में दोनों सदनों द्वारा पारित कर दिया जाता है तब अनुछे 200 के तहट उसे राजपाल के समच्छ अनुमती के लिए रखा जाता है अब राजपाल विध्यक के संबंद में क्या क्या सकती है उनको और क्या क्या कर सकते है देखिए वो विध्यक पर अनुमती दे सकता है या उसको परमीशन दे सकते है या परमीशन नहीं दे सकते है पहला चीज अनुमती दे सकते है दूसरा अनुमती नहीं दे सकते है फिर वो विधेयक को राष्टपती के वीचार के लिए आरत्षित कर सकता है। विधेयक को सदन ओ पुणर विचार के लिए वापस कर सकता है। तो आपने पहले देखा अनुमती दे सकता है अनुमती नहीं दे सकता है राश्पती के लिए भी रख सकता है या सदनों को कह सकता है फिर से विचार करिए किल्टू जब राज विधान मंडल या राजपाल द्वारा फुनर विचार के लिए लोटाए गए विधेयक को फुना संसोधन, सहित या राहित राजपाल की अनुमती के लिए भेज्टी है तो राजपाल विधेयक पर अनुमती देने से इंकार नहीं कर सकता है उलेखनी है कि ऐसा विधेयक जो उच्छनेयले की सक्तियों का अलपी करण करता अलपी करण मतलब उच्छनेयले की सक्तियों को जो कम करने वाला विधेयक हो राजपाल अनुमती नहीं देगा और इसे राश्टपती के विचार के लिए आरच्छित रखतेगा क्या करेगा राज्यपाल इसके अन्मति नहीं देगा ओं क्या करेगा इसको राश्च्टपति के लिए आरत्षित रखेगा विचार के लिए आरत्षित विध्यक अनुछेद 201 के अनुसार जब कोई विधेयक राज्यपाल द्वारा राश्टपती के विचारों के लिए आरच्छित किया जाता है तब राश्टपती उस विधेयक पर अपनी अनुमती दे सकता है अनुमती रोग सकता है अत्वा राजपाल को निर्देश दे सकता है कि विधेयक राज्य विधान मंडल को पुनर विचार है तू क्या करें लोटा दे जैसे राजपाल बात दे थे वैसे राष्टपती बात दे नहीं होते हैं इस बात को ध्यान दीजिएगा अब माली जी राजपाल महोदय ने कोई विधेयक क्या किया लोटा दिया क्या किया राजपाल महोदय ने कोई विधेयक लोटा दिया थीक है अब राजपाल जी ने विधेयक लोटा दिया वो विधेयक पास होके आया फिर उनके पास आया तो अब क्या होगा उनको फिर परमीशन देना होगा लेकिन राश्टपती के केस में ऐसा नहीं है या राश्टपती के केस में ऐसा नहीं है राश्टपती को अनुमती देने के लिए बाद दे नहीं है चलिए जिन्तो राश्टपती पुनर विचार के पस्टात प्रस्तुत विध्यक पर अनुमती देने के लिए बाद्धे नहीं है अब आजाईए धन विध्यक की प्रकिरिया जैसे आपका केंद्र में अनुछेद 109 है धन विध्यक की प्रकिरिया तो राज्यों में धनविधेयक की प्रकिरिया किसमे है 158 में हैं अनुछेद 148 में के तहत राज्य विधान मंडलों द्वारा धनविधेयक पारित करने के सम्बंद में एक विशेश प्रकिरिया का प्राधान किया गया है अनुछे 1698 के अनुसार धन विधयक विधान परिशद में पुना अस्थापित नहीं किया जाएगा। अताध धन विधयक को सिर्फ विधान सभा में प्रस्तूत किया जाता है, धन विधयक को प्रस्तूत करने के लिए राजजपाल की सिफारिस आवस्यक है। यानि पहले राज्यपाल का जो है उस पे क्या किया जाता है सिफारिस विधान परिशत को धन विधेयक 14 दिन के अंदर सिफारिसों सहीत विधान सभा को लोटाना होता है विधान सभा विधान परिशत की सिफारिसों को स्विकार या और स्विकार कर सकती है यानि विधान सभा विधान परिशद की किसी सिफारिश को स्विकार करती है तो विधेयक स्विकार किये गए संसोधनों सहित दोनों सदनों द्वारा पारिश समझा जाता किन्तु यदि विधान सभा किसी सिफारिश को स्विकार नहीं करती है तो विधेयक किसी संसोधन के बीना उस रूप में द इवप्रस्त नूटता है कि कोई विधेयक धनविधत है या नहीं तो उसका वी निष्टा कॉन करता है विधान सवा अध्यच करते हैं और उनका फैसला जो होता है प्रशाषन में नयामूर्ति फजलल अली की अध्यचता में राज्य आयोग का गठन किया गया था कब गठन किया गया था राज्य पुनरगठन आयोग का गठन 1903 में जिसकी रिपोर्ट के आधार पर 1956 में राजियों के पुनरगठन के उद्देश से सातमा समिधान संसोधन अधिनियम 1956 पारिश किया गया तो राजियों का पुनरगठन करने के लिए कौन सा समिधान संसोधन किया गया सातमा समिधान संसोधन 1956 में इस संसोधन द्वारा राज्यों के उक्त चार वर्गों को समाप्त कर उन्हें दो वर्गों यथा राज्य सथा संग राज्य छेत्र में रखा गया। वर्तवान में भारतिय संग के तहत कुल 28 राज और 8 संग राजी सेत्र हैं और 1956 में कितने थे 14 और 6 संग राजी सेत्र हैं संग राजी छेत्रों के बारे में उल्लेक समिधान के भाग 8 अनुछे 249 से 242 के अंतरगत किया गया है संग राजी छेत्रों के बारे में किस भाग में है आपका भाग 8 में है किस अनुछे से किस अनुछे तक 249 से 242 इसमें अनुछे 249 संग राजी छेत्रों के प्रसासन के बारे में है तो आप याद रखिएगा, आपसे डाइरेक्ट प्रस्न पूछ देगा, संग राज्य छेत्रों का प्रसासन के बारे में उल्लेक किस अनुछेद में हैं, तो 249 में, संग राज्य छेत्रों का प्रसासन किसके द्वारा किया जाता है, राश्ट्पती द्वारा किया जाता है, आपका पंजाब का है राजपाल तो राश्पती क्या कर सकता है उसे चंडी गढ़ का भी प्रसासक न्यूक्त कर सकता है और जहां कोई राजपाल इस प्रकार प्रसासक न्यूक्त किया जाता है वह ऐसे प्रसासक के रूप में अपने क्रत्यों का प्रियोग मंत्री परिसत से स निर्मित विधी के अनुसार चलाता है ध्यातब्य है कि जिन संग राजियों की अपनी विधान सभा नहीं है उसके लिए विधी का निर्मार करता है तो संग राज्य छित्रों में सिर्फ तीनी के पास तो आपका विधान सभा है जम्मु कस्मेर दिल्ली और आपका पुद्द सभा के अनुशार 14 समिधान संसोधन अधिनियम 1962 द्वारा समिधान में अनुछे 249 को जोड़ कर किस समिधान संसोधन द्वारा 14 अमेंडमेंट द्वारा 249 को जोड़ कर या प्रावधान किया गया कि संसद कुछ संगराज चेत्रों के लिए विधान मंडल या मंत्री परिशद या दोनों का स्रिजन कर सकती है इस सकती के प्रियोक से संसद द्वारा संगराज चेत्र पुद्दुचेरी के लिए विधान सभा तथा मंत्री परिशद का प्रावधान किया गया है पुद्दू चेरी में विधान सभा का प्रावधान समिधान संसोधन द्वारा नहीं बलकि संसदी विधी द्वारा किया गया है ग्यातब्य है कि दिल्ली में विधान सभा का प्रावधान 79 में समिधान संसोधन द्वारा किया गया है जबकि जम्मू कस्मिर पुनर गठन अधिनियम 2019 के तहद जम्मू कस्मिर को विधान सभा के साथ किंदर सासित प्रदेश बनाया गया है संभीधान संभण संसोधन अधिनियम पारित कर संभा में अनुछे 249 को कंखो की और अनुछे 249 को कंखो को जोडा गया तथा इसके तहद संग राजय छेतर दिल्ली के लिए विशेश प्रावधान किया गया संग राजे छेतर दिल्ली को अब राष्टी राज़धानी छेतर दिल्ली के नाम से जाना जाता है तो आप याद रखिएगा दिल्ली के बारे में प्रावधान किस अनुछेद में है 249 कौकौ एक किस से हो गया आपका दिल्ली से हो गया और किस amendment द्वारा 69 amendment द्वारा डाइरेक्ट आपका question पूछेगा amendment के बारे में और किस अनुछेद में ये भी आप से उपराजपाल अनुछेद 249 के तहत नियुक्त दिल्ली के प्रसासक को अब उपराजपाल यानि लेफ्टिनेंट गवर्नर कहा जाता है उपराजपाल की नियुक्ती राष्टपती द्वारा की जाती है तो आपसे डाइरेक्ट पुछ देगा उपराजपाल की नियुक्ती किसके द्वारा की जाएगी राष्टपती के द्वारा तथा वह उसके प्रती ही उस्तरदाई होता है। उपराजपाल राश्टी राधानी छित्र दिल्ली का समयधानिक प्रमुक होने के साथ यहां की कारिपालिका का भी प्रमुक होता है। वह राश्टपती द्वारा नामीत एक ऐसे अधिकारी हैं जो विशेश प्राधानों के ताहत राश्टपती द्वरा प्रदत्य सक्कियों का प्रयोप करता है। उपराजपाल अध्यादेश भी जारी कर सकता है। इसका प्राधान की सनुछेद में है 249 औने। जो राश्ती राजधानी छेत्र दिली के लिए भी लागू होता है। बुलाने सत्रा वसान करने तथा विधान सभा को विघटित करने का अधिकार है किसको उपराजपाल को क्या क्या अधिकार है सत्र को बुलाने सत्रा वसान करने तथा विधान सभा को विघटित करने का और अस्थगित करने का अधिकार किसको होता है अस्थगन विधान सभा का का स्थगन कौन करता है विधान सभाध्यच्छ जो होते हैं कि विधान सभा के सदस्यों को अन्य राज्यों की विधान सभा के सदस्यों के भात ही राश्टपती के चुनाव में मत देने का अधिकार है यह अधिकार उन्हें कि संविधान संसोधन दिवरा दिया गया सत्तरवे मंत्री परिसत दिल्ली संग छेत्र के प्रसासन के लिए उपरे जपाल के अलावा एक मंत्री परिसत का प्रावधान भी है इसके सदस्यों की संख्या विधान सभा के कुल सदस्यों के 10% से अधिक नहीं हो सकती इस परकार मंत्री परिशत में मुख्यमंत्री सहित अधिक्तम साथ मंत्री हो सकते हैं मंत्री परिशत का प्रधान मुख्यमंत्री होता है मंत्री परिशत से सम्मंदित विशेश बात यह है कि दिल्ली के मुख्यमंत्री की न्युक्ति राश्पती करेंगे क्या कर रहा है दिल्ली के जो मुख्यमंत्री होते हैं जैसे बाकी राज्यों में मुख्यमंत्री की नुप्ति कौन करते हैं राज्यपाल करते हैं लेकिन दिल्ली के जो मुख्यमंत्री होंगे और पुद्दु चेरी के जो मुख्यमंत्री होंगे उनकी नुप्ति कौन करेगा राश्ट्पती करेंकि राश्ट्पती करेंगे जो है किसके प्रती उत्तरदाई होगा राश्ट्पती के प्रती मंत्रियों की न्युक्ति भी मुख्य मंत्री के परामर्ष पर राश्ट पती करेंगे यानि और जो मंत्री बनाए जाएंगे उनकी न्युक्ति भी राश्ट पती ही करेंगे राश्टपती के प्रसाद प्रेयंत अपने पद पर बने रहेंगे बाकी विधान सभा में आपने देखा था राज़िपाल के प्रसाद प्रेयंत रहते हैं मंत्री मंत्री परिशद विधान सभा के प्रति सामोहिक रूप से उत्तरदाई होगी यह आपका सेम ही है वर्तबान में पुद्दुचेरी एक मात्र ऐसा संग राजिछेत्र है जहां 249 को के तहट संसदिय विधी द्वारा स्रिजित विधान सभा तथा मंत्री परिसद है पुद्दुचेरी में विधान सभा सदस्यों की संख्या 30 है पुद्दुचेरी के प्रसासनिक अधिकारी को उपरा जपाल कहा जाता है जिसकी न्युक्ती राश्टपती द्वारा पांच वर्स के लिए की जाती है वह का अरेपालीका का सर्वोच अधिकारी होता है दो दिल्ली के समान ही पुद्दुचेरी के मु nylonन की विन्युप्टी राष्टपती ही करता है, उनलेकनी है कि पुद्दुचेरी विधानसभा के सदस्ते भी राश्टपती के निर्वाचन में भाग लेते हैं, उन्हें भी यह अधिकार कब मिला सत्तरवे समिधान संसोधन 1992 दिल्ली और पुद्दुचेरी के जो विधान सवा के सदक से हैं राष्टपती के निर्वाचन में भाग लेने का अधिकार दिया गया अनुचेद 249 खो के तहत पुद्दुचेरी तथा राष्टी राज़ानी छित्र दिल्ली के प्रसास कोखा अध्यादेश जारी करने की सक्ति दी गई है राष्टपती की विनियम बनाने की सक्ति अनुचे 249 इसके तहत राष्टपती को निम्लिखित संग राज़े छित्रों में सांती प्रगती और सुसासन हे दो विनियम बनाने की सक्ति दी गई है अनुचे 241 के तहत संसत को या सक्ति प्राप्त है किसी संग राज़े छेत्र के लिए उच्छ नयायाले की अस्थापना कर सकती है तो आप से प्रस्ण क्या पूछ देगा किस अनुचेत के तहत संसत को या अहधिकार प्राप्त है कि संग राज़े छेत्रों के लिए उच्छ नयायाले को समिधान के सभी या किनी प्रियोजनों के लिए उच्छ नयायाले घोसित कर सकती है संसत द्वारा इस सकती का प्रियोग 1996 में संग राज़े छेत्र दिल्ली के लिए उच्छ नयायाले अस्थापित किया गया है उन लेखनी है कि दिल्ली एक मात्र ऐसा संग राज़े छेत्र है जिसका अपना एक उच्छ नयाल है क्लास मिल गया हो इस मिल जाएगा ठीक है मेरा प्रियास रहता है कि आपके लिए अच्छा कर सके जलिए ठीक है तो जैहिन जैभाराइश